राज्यसभा चुनाव को लेकर हर जगह जोड़ तोड़कर समीकरण बैठाए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने तीन नाम भेजा है, जिनमें एक है जया बच्चन, दूसरे हैं आलोक रंजन और तीसरे हैं रामजी लाल सुमन। इनमें से एक भी मुसलमान नहीं है।
उन्होंने समाजवादी पार्टी को वोट दिया और पूरे देश में उनका सर ऊंचा किया, मगर उन्होंने मुसलमानों को नजरअंदाज करके किसी मुस्लिम चेहरा को पेश करने के बजाय
इस पर ऑल इंडिया मुस्लिम जमात के अध्यक्ष मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव पर बड़ा जुबानी हमला बोला है। उन्होंने आरोप लगाया है कि अखिलेश यादव की पार्टी को अंठानवे प्रतिशत मुसलमानों ने वोट दिया, लेकिन राज्यसभा में उन्होंने एक भी मुसलमान को अपना कैंडिडेट नहीं बनाया है। आइए सुनते हैं आगे उन्होंने क्या कहा।
अखिलेश यादव जी ने अभी तीन राज्यसभा के लिए नाम पेश किए हैं और उन्होंने नामांकन कराया है। ये तीनों को तीनों गैर मुस्लिम हैं, जबकि 2022 में मुसलमानों ने उनकी इज्जत रखी और अट्ठानवे परसेंट मुसलमानों ने समाजवादी पार्टी को वोट दिया और पूरे देश में उनका सर ऊंचा किया। मगर उन्होंने मुसलमानों को नजरअंदाज करके किसी मुस्लिम चेहरा को पेश करने के बजाय उन्होंने तीनों को तीनों गैर मुस्लिम नाम दिए, जबकि इस बार मुसलमानों का हक बनता है कि दो लोकसभा के नाम मुसलमान होना चाहिए, नाम मुसलमानों के नाम पेश करना चाहिए, मगर उन्होंने न करके यकतरफा उन्होंने फैसला किया और साथ ही साथ उनकी कम सीट देने की वजह से जयंत चौधरी भाजपा में चले गए और ऐसे ही नेशनल पार्टी कांग्रेस है जिसकी देश में कई राज्यों में उसकी हुकूमतें हैं, इसके बावजूद भी वो उत्तर प्रदेश में दो सीटों की बात कर रहे हैं। तो इस तरीके से वो चाहते हैं कि इंडिया गठबंधन का जो गठबंधन है वो किसी न किसी तरीके से वो टूट जाए, वो गठबंधन का धर्म नहीं निभाना चाहते हैं। तो इसका मतलब यह है कि वो चोर दरवाजे से भाजपा का समर्थन कर रहे हैं और भाजपा की गवर्नमेंट दोबारा वो बनवाना चाहते हैं और भाजपा की सीटें 80 की 80 सीटें वो उत्तर प्रदेश में लाना चाहते हैं।
वहीं दूसरी तरफ अपना दल कमेरावादी की नेता पल्लवी पटेल ने भी राज्यसभा भेजे जाने वाले लोगों के नाम सामने आने के बाद आपत्ति जाहिर की है। पल्लवी ने खुद को वोटिंग से अलग करने का ऐलान करते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी अगर दलित, मुसलमान और पिछड़ा का वोट लेते हैं तो ईमानदारी से प्रतिनिधित्व दीजिए। ये जया और आलोक पीडीए नहीं है। जमीनी तौर पर पीडीए को दिखाना होगा, चाहे कांग्रेस हो या सपा हो या बसपा हो, हर गठबंधन को पीडीए की बात करनी चाहिए। हालाँकि अखिलेश यादव ने कुछ दिन पहले ही पीडीए की लड़ाई को मजबूत करने और उनके साथ की मांग की थी।
भारतीय जनता पार्टी से और भारतीय जनता पार्टी के लोग पीडीए से घबराए हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोग पीडीए से घबराए हुए हैं। जहां तक हमारे सहयोगी दल की बात है, आ, मैं उम्मीद करता हूं कि पीडीए की लड़ाई को वो मजबूत करेंगे। और जहां तक पार्टी के निर्णय का सवाल है, आने वाले समय में तमाम सीटें आ रही हैं। अभी तो एमएलसी आना है, फिर राज्यसभा आना है, फिर एमएलसी आना है, तो ये पीडीए की लड़ाई कहां कमजोर हो रही है?
राज्यसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी तीन सीटों पर दावा ठोक रही है। हर सीट के लिए सैंतीस विधायकों का समर्थन जरूरी है, यानी तीन सीट अगर सपा को जीतनी होगी तो 111 विधायकों का समर्थन चाहिए होगा। लेकिन जमीनी हकीकत ये है कि सपा के अभी सिर्फ 108 विधायक हैं।
भारतीय जनता पार्टी
कांग्रेस के दो विधायक को जोड़ दें तो उसके पास विधायकों की संख्या 110 हो जाती है, क्योंकि आरएलडी पहले ही अलग हो चुकी है।
और भारतीय जनता पार्टी के लोग पीडीए से घबराए हुए हैं। भारतीय जनता।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.